हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Alphabet Coaching Centre में। देखिए, आज इस वीडियो में हम India post GDS 2024 के वैकेंसी के बारे में बात करेंगे। तो देखिए, इस वीडियो में हम क्या जानने वाले हैं कि भारतीय डाक सेवा क्या होता है, सैलरी क्या रहने वाली है, सिलेबस क्या रहने वाली है, योग्यता क्या रहने वाली है और सिलेक्शन का प्रोसेस क्या है। तो यहाँ पर देखिए, इसकी जो जीडीएस की वैकेंसी आती है, ठीक है, ये आपका आपको इस वीडियो में जानने को मिलेगा कि यहाँ पर जीडीएस की जो वैकेंसी है वो कितना है या कितना आने वाला है, इन सब के बारे में पूरी जानकारी देखते हैं। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। अब देखिए, यहाँ पर हम क्या जानेंगे, पहले तो हम जान लेते हैं कि इसमें पोस्टें कितनी हैं। पहले हम जान लेते हैं जीडीएस होता क्या है। तो देखिए, जीडीएस ये आपका ये होता है भारतीय नहीं ग्रामीण, क्या होता है, ग्रामीण डाक सेवक। क्या होता है, ग्रामीण डाक सेवक होता है। जीडीएस का ये होता है और ये पोस्ट ऑफिस में वर्क होता है, इसमें कुछ काम नहीं होता है। इसमें अच्छी खास, इसमें अच्छा सबसे बेस्ट ये जॉब है। और यहाँ पर देखिए जो पद है, पद कितने हैं, इसमें पदों की बात करें तो पद आपके चालीस हज़ार सात सौ से भी प्लस पोस्टें हैं। यहाँ पर इतनी वैकेंसियाँ निकलने वाली हैं। और बात करें क्वालिफिकेशन की, तो क्वालिफिकेशन क्या रहने वाला है, यहाँ पे हम बात करेंगे क्वालिफिकेशन की। क्वालिफिकेशन की देखिए, क्वालिफिकेशन की बात करते हैं तो इसमें क्वालिफिकेशन जो है दसवीं पास है। अगर आप दसवीं पास हैं तो भी आप इस फॉर्म को भर पाएंगे। और एज की बात कर लेते हैं, एज कितना रहना चाहिए, एज आपका इसमें रहना चाहिए 18 से लेकर के अगर आपकी भी उम्र 40 वर्ष है तब भी आप इस फॉर्म को भर सकते हैं। और इसमें सबसे बड़ी बात यह है कि इसमें कोई भी एग्ज़ाम नहीं है। क्या है, कोई भी एग्ज़ाम नहीं है, यानी नो एग्ज़ाम है। और इस प्रकार से भर्ती जो भी होती है उसको हम कहते हैं सीधी भर्ती। क्या कहते हैं, सीधी भर्ती। अब देखिए, यहाँ पर अगर एग्ज़ाम नहीं हो रहा है तो किसी आधार पर तो एग्ज़ाम मतलब सिलेक्शन होगा। वो किस किस आधार पर सिलेक्शन होगा, मेरिट के आधार पर। किसके आधार पर, मेरिट के आधार पर ये भर्ती होने वाली है। अब देखिए, हम बात करते हैं सिलेक्शन का प्रोसेस का। सिलेक्शन का जो प्रोसेस है आपका मेरिट पर आधारित है। और इसमें बात यह है कि आपका पेपर नहीं है। क्या नहीं है, पेपर नहीं होने वाला है, यानी इसमें आपका पेपर नहीं होगा। क्या होगा, पेपर नहीं होगा।
फिर हम बात करते हैं सैलरी की। देखिए अगर आप कोई भी पोस्ट लेते हैं, कोई भी जॉब करते हैं तो उसमें सैलरी आपका मेन भूमिका निभाता है कि आप उस, उसके लिए आपको कितना सैलरी मिलने वाला है। सैलरी की बात करते हैं तो सैलरी में देखिए यहाँ पर सैलरी आपका कई दो पार्ट में है। पहला तो आपका ग्रामीण है, क्या है, ग्रामीण में है। अगर आपका ग्रामीण में जीडीएस में होता है तो अलग रहेगा। अगर आपका शहरी में होता है, यानी अगर आपका शहरी में होता है तो अलग रहेगा। मान लीजिए अगर ग्रामीण में है तो ग्रामीण में आपका जो सैलरी रहेगा दस हज़ार रुपये रहेगा। अगर शहरी में होता है तो शहरी में देखिए क्या है, बारह हज़ार सैलरी आपको मिलता है इसमें। और देखिए सबसे अच्छी बात है, इस बार जो वैकेंसी आने वाला है, तो इस बार जो वैकेंसी आने वाली है इसमें आपका खुशखबरी है। क्या खुशखबरी है कि इसमें आपको डीए मिलेगा। क्या मिलेगा? खुशखबरी आपका क्या है, इसमें डीए मिलेगा। पहले आपको जो भी सिलेक्शन होता था उन लोग को डीए नहीं मिलता था, केवल ये टोटल यही अमाउंट मिलता था। लेकिन इस बार क्या होगा, डीए मिलेगा। यानी अगर आपका सैलरी, सैलरी मिला करके सैलरी प्लस डीए अगर ये दोनों को मिला दिया जाए तब आपका जो सैलरी बनता है, एक तो आपका ग्रामीण का बनेगा, दूसरा आपका शहरी का। तो जो ग्रामीण का बनेगा, क्या बनेगा, ग्रामीण। तो ग्रामीण का जो सैलरी बनने वाला है डीए को मिला करके ये अट्ठारह हज़ार, क्या है, अट्ठारह हज़ार से लेकर के आपका बीस हज़ार तक के बीच में बनने वाला है। और अगर बात करें शहरी की, कहाँ की, शहरी का, तो शहरी का देखिए आपका यहाँ पर अट्ठारह हज़ार से लेकर के क्या है, अट्ठारह हज़ार से लेकर के आपका ये बाईस हज़ार के बीच बनने वाला है। यहाँ पर इस सैलरी में काफ़ी अच्छा मुनाफा मतलब बढ़ोतरी की जाएगी इस बार। और देखिए फॉर्म की बात करते हैं, फॉर्म की बात करते हैं ये कब से शुरू होगा, तो देखिए इसकी जो वैकेंसियाँ होती थी वो आपका जनवरी तक आ जाता था, जनवरी के शुरुआत, जनवरी के महीने में आ जाता, लेकिन अभी तक इसकी वैकेंसी का कोई अता पता नहीं है। ठीक है, तो ये मान के चलिए कि ये आपका वैकेंसी जो है चुनाव के बाद आएगा। देखिए चुनाव के बाद तो नहीं आएगा, क्योंकि चुनाव से पहले ही भी जो भी जो जा, जारी करना होता है वो जारी हो जाता है। तो इस हिसाब से अगर देखा जाए, अगर इस हिसाब से देखा जाए तो आपका जो कब तक फॉर्म आ जाएगा, मतलब कब तक अप्लाई होगा, ये आपका जो अप्रैल में क्या है, अप्रैल में संभावित है। क्या है, अप्रैल में संभावित है।
और ये जो है आपका, ये कोई, ये अनुमान लगाया गया है कि ये आपका अप्रैल में संभावित है। ये कोई ऑफिशियल ऑफिशियल नोटिफिकेशन नहीं जारी हुआ है कि ये आपका वैकेंसी कब आएगा, कि अप्रैल में आएगा कि कब आएगा। लेकिन ये जो संभावित है कि चुनाव से पहले ही आ जाने, आ जाए वैकेंसी, क्योंकि चुनाव के बाद कोई भी वैकेंसी जारी नहीं होती है। तो इस प्रकार से यह संभावना बन सकता है कि ये आपका अप्रैल तक में आ जाएगा, अप्रैल के लास्ट में। और यहाँ पर हम बात कर लेते हैं मेरिट, मतलब मेरिट जो बनेगा किसका कैसा बनेगा। तो देखिए जो मेरिट बनने वाला है वो आपका जनरल की बात करते हैं। तो जनरल की अगर बात करें तो देखिए हमने कई यूट्यूब चैनल पर देखा है जहाँ पर वैकेंसी एक जनरल का जो कट ऑफ बता रहे हैं अस्सी प्रतिशत और नब्बे प्रतिशत तकरीबन बता रहे हैं। तो ये हम हम जो कट ऑफ बता रहे हैं इसके नीचे किसी का नहीं होने वाला है। जैसे मान लीजिए जनरल की बात करते हैं, अगर जनरल में आपका निन्यानवे प्रतिशत है, ठीक है, अगर निन्यानवे प्रतिशत है तो ये आपको सिलेक्शन में मानिए कि आप जीडीएस में हो जाएंगे। अगर आपका इतना है जनरल के कैंडिडेट तो ये मान लीजिए आपका नहीं होने वाला है। और बात करते हैं अगर एससी और एसटी की, तो देखिए इन लोगों का भी वही कंडीशन है। ऐसा नहीं है कि ये लोग अस्सी परसेंट पा जाएंगे तो इन लोगों का जीडीएस में हो जाएगा, तो ऐसा बात नहीं है। यहाँ पर जो होगा, अगर ये आपका पंचानवे से प्लस है, यानी ये मान के चलिए अगर इनका अंठानवे है, कितना है, अंठानवे है, तो ये अगर यहाँ पर हम क्लियर से लिख लेते हैं अच्छे से। अगर मान लीजिए एससी और एसटी कैंडिडेट का अगर इनका अंठानवे है तो ये मान सकते हैं कि इनका जीडीएस में क्या हो सकता है, सिलेक्शन हो सकता है, क्योंकि जीडीएस की जो कट मेरिट बनती है बहुत ही हाई हाई बनती है, ठीक है। और जन और बात करें ओ बी एस की, ओबीसी की और ईडब्ल्यूएस की, तो इन लोगों का भी कट जो कटाप बनेगा, इन लोगों का जो कटाप बनेगा, जो मेरिट बनेगी, इन लोगों को भी ऐसे बनेगा। यानी ये मान के चलिए कि अगर किसी का सिलेक्शन होगा तो पंचानवे से नीचे वालों का कभी नहीं होगा, ठीक है। यानी आपका अगर पिछले साल से या चार पाँच साल से जो भी पिछला अगर उठा करके देखेंगे दस दस साल के बीच में, तो यहाँ पर उन्हीं कैंडिडेट का सिलेक्शन हुआ है जिनका पंचानवे प्लस रहा है। यहाँ पे एस सी एस टी का जो सिलेक्शन हुआ है किसी का इसके अंदर नहीं हुआ है। हमने कई पीडीएफ में कई बार इसको पहले रिसर्च करके हमने देखा है कि जो भी कैंडिडेट का सिलेक्शन हुआ है अट्ठानवे के प्लस ही आपका सिलेक्शन हुआ है, चाहे वो जनरल कैंडिडेट के हो, चाहे एससी हो, चाहे एसटी हो, चाहे वो ईडब्ल्यूएस हो। हाँ, एक दो लोग का हो सकता है बाई चांस जिनका पंचानवे पे हो गया हो, ठीक है।
अब बताइए, अगर हमारी हमारे द्वारा दी गई जानकारी आपको अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा और कमेंट बॉक्स में बताइएगा कि आप ये वीडियो को कहाँ से देख रहे हैं। तो मिलते हैं अगले वीडियो में नई वैकेंसी, नई जानकारी, नए करंट अफेयर के क्वेश्चन के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।